दोस्तों, आप लोगों के लिए Rajya Sabha के तरफ से जो सुशील मोदी जी की तरफ से जो क्वेश्चन पूछा गया था कि यहाँ पर आपका 10 लाख जो जॉब का यहाँ पर मोदी जी यानी कि PRIME MINISTER की तरफ से वादा किया गया था कि इस सरकार की तरफ से कि वो दिया जाएगा, तो उसको लेकर क्या स्टेटस है, तो इसी, इस वीडियो में हम उन सभी चीज़ों को देखेंगे कि यहाँ पर क्या-क्या सवाल पूछे गए थे। जैसे कि आपको National Recruitment Agency यानी कि आर एन, एन आर ए का जो आपका एजेंसी है जो कि सभी प्रकार का रिक्रूटमेंट वहाँ पर करवाएगी, तो उसका क्या अभी स्टेटस है, वो कब से रिक्रूट करेगी, ये सभी चीज़ों को यहाँ पर देखेंगे। और यहाँ पर आपको 10 लाख में आपको कहाँ कहाँ कितने कितने वैकेंसी अभी वहाँ पर देने हैं, तो उसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे। और category-wise जैसे कि S C, S T, O B C, E B C, E W S का आपका category-wise डाटा का वहाँ पर भी जवाब मांगा गया था, तो इसके रिगार्डिंग क्या अपडेट है तो उसको भी हम लोग इस वीडियो में डिटेल में देखने वाले हैं। और इसके बाद आपका एक वीडियो और आएगा आज शाम तक या फिर कल मॉर्निंग तक आपको देखने के लिए मिलेगा, जिसमें आपको नॉन गैजेटेड और गैजेटेड पोस्ट का आपका लेवल 1 से लेकर ऊपर तक जितने भी हैं गैजेटेड नॉन गैजेटेड सभी का आपका जो ये लेटेस्ट जो आपका ये जनवरी चल रहा है ये 2023, उस तक कितने वैकेंसी वहाँ पर खाली हैं और वहाँ पर क्या स्टेटस है और वहाँ पर आपका कितने संविदा के आधार पर वहाँ पर नौकरी दिए गए हैं, तो इन सभी पर एक वीडियो आपका शाम तक भी आएगा। तो इस वीडियो में हम देखते हैं कि आपको सभी डिपार्टमेंट में कितने कितने वैकेंसी अभी यहाँ पर हैं, तो ये हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं और इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर सकते हैं। एवं दोस्तों ये the exam times का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपका 1370 प्लस स्टूडेंट यहाँ पर सभी जुड़े हुए हैं। यहाँ पर आपको कोई भी अपडेट आता है एग्जामिनेशन से रिलेटेड तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। तो यदि आप इस टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आपको इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाइएगा तो वहाँ पर लिंक दिया गया है, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा तो वहाँ पर सभी बॉक्स लिंक आपको प्रोवाइड किए गए हैं, डायरेक्ट लिंक, कोई भी चार्जेस वगैरह नहीं, आप आकर यहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। और कोई भी अपडेट आएगा तो उसका पीडीएफ वगैरह सभी अपडेट यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। चलिए आगे वीडियो में चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो आपका ये, अ, Rajya Sabha में पूछा गया था, अ, ये आपका क्वेश्चन नंबर 27 था, जिसका आंसर यहाँ पर दिया गया था 2 फरवरी 2023 को। और यहाँ पर 10 लाख जो जॉब है उसका किस तरह से यहाँ पर vacancy department-wise है ये पूछा गया था। और ये जो क्वेश्चन पूछे गए थे ये सुशील कुमार मोदी की तरफ से पूछा गया था और इनका जवाब जो दिए थे वो आपका यहाँ पर दिए गए हैं जितेंद्र सिंह के द्वारा दिया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं, पहले हम लोग इसको देख लेते हैं। यहाँ पर बोला गया है कि the target for providing the job of 10 lakh यहाँ पर देने का इन वन ईयर में यहाँ पर बोला गया था कि 10 लाख जॉब दिया जाएगा वन ईयर में बाय Government, और Department-wise यहाँ पर कितने दिए गए हैं ये भी बताने के लिए यहाँ पर बोला गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका आंसर में यहाँ पर बताया गया है, जो कि जितेंद्र सिंह कौन है, तो यहाँ पर इनका बताया गया है कि minister of the state in the ministry of personnel department public grievances and pension and minister of the state of prime minister office है। तो इनका ये है मिनिस्टर हैं। तो ये जितेंद्र सिंह के द्वारा जवाब दिया गया है कि recruitment against vacant post is continuous, जो रिक्रूटमेंट चल रहा है अभी प्रोसेस में है, ये 10 लाख वैकेंसी का vacancy in various central government. ये आपको यहाँ पर बताया गया है कि जो Department-wise है their attach and subordinate office are cause due to retirement, resignation, death, promotion के बाद भी जो खाली हो रहा है उन सभी पर रिक्रूटमेंट चल रहा है। किन्हीं किन्हीं का रिटायरमेंट हो गया है तो वो वैकेंट सीट रह गया है, रिजिग्नेशन कई लोग दे दिए हैं, कई लोग का प्रमोशन हो गया है, तो उन सभी सीटों को यहाँ पर रिक्रूटमेंट प्रोसेस चल रहा है, ये ऐसा बोला जा रहा है। E T C of the employ Rozgar Mela event are being held across the country. तो आप लोग को ऐसा तो ये the exam times की तरफ से बताया ही जा रहा है, जब जब रोजगार मेला आया है तो आप लोगों को अपडेट कर दिया गया था कि रोजगार मेला किस किस डेट को यहाँ पर हुआ है। इधर आपका 20 तारीख को भी हुआ था। तो यहाँ पर देख सकते हैं the new appointee are indicated inducted into various central ministries. Central जो न्यू अपॉइंटी है उनको लिया जा रहा है, जो वेरियस सेंट्रल मिनिस्ट्रीज में, डिपार्टमेंट में, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर में लिया जा रहा है और ऑटोनोमस बॉडी। तो ये यहाँ पर कुल मिलाकर बोला गया है कि इनका जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है, जो 10 लाख वाला आपने क्वेश्चन पूछा है तो उसका यहाँ पर बताया गया है। लेकिन यहाँ पर आपका ये देखने के लिए मिलेगा कि सेकेंड में आपको बोला गया है कि the status of the vacancy in government at present department wise यहाँ पर बोला गया है। तो स्टेटस क्या है तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा कि कितने एक, एक मार्च 2021 तक का यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा है। देखिए vacancy position of all ministry and department में 1 मार्च 2021 तक कितने वैकेंट पोस्ट हैं इसका आपको यहाँ पर ब्यौरा दिया गया है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पीडीएफ आपको the exam times के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर देखने के लिए मिल जाएगा, जिनके पास नहीं है तो वो लोग वहाँ से ले सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे कि आपको यहाँ पर Department-wise आपको यहाँ पर बताया गया है कि 1 मार्च 2021 तक कितने हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका Defence के फील्ड में कितने एटॉमिक एनर्जी, एटॉमिक एनर्जी में, और यहाँ पर आपका Defence के फील्ड में यहाँ पर वैकेंसी देख सकते हैं। सिविल में यहाँ पर दो लाख चौंसठ हज़ार सात सौ छः वैकेंसी यहाँ पर 1 मार्च 2021 तक का ये ब्यौरा यहाँ पर बताया गया है। तो इस तक आपका यहाँ पर वैकेंट सीट था। यहाँ पर एटॉमिक एनर्जी का 9,460 वैकेंसी, यहाँ पर आपका आयुष मंत्रालय में बात करते हैं तो 118 वैकेंसी यहाँ पर बताया गया है। कोल के फील्ड में आपको एक सौ एक सौ सत्तर वैकेंसी यहाँ पर बताए जा रहे हैं। वहीं पर हम देखते हैं Railway वाले कैंडिडेट का यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर जब आप नीचे आते हैं आपको यहाँ पर Railway वाले कैंडिडेट का देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि आपको एक मार्च 2021 तक का बताया जा रहा है कि दो लाख तिरानवे हज़ार नौ सौ तैंतालीस वैकेंसी यहाँ पर हैं। और यहाँ पर आपको रेवेन्यू के फील्ड में आपका बताया जा रहा है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट में आठ अस्सी हज़ार दो सौ तैंतालीस सीट यहाँ पर आपका है। उसी तरह आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पर road highway and road transport and highway में आपका दो सौ सतासी बताया गया है। रोड रूरल डेवलपमेंट में आपका वन फिफ्टी सेवन वैकेंसी यहाँ पर बताए जा रहे हैं। इस तरह से आपको कुल वैकेंसी भी, भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, इसको जोड़िएगा तो। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फील्ड में आपका आठ हज़ार पाँच सौ तैंतालीस वैकेंसी यहाँ पर खाली थे उस डाटा तक, मतलब उस डेट तक आपका उतना डाटा वहाँ पर उपलब्ध कराया गया था। यहाँ पर पोर्ट शिपिंग एंड वाटरवेज में आपका एक हज़ार तैंतालीस है। और आपका अभी जो आपका नेक्स्ट वीडियो आएगा इस चैनल पर, तो उसमें आपको शाम या कल मॉर्निंग तक आएगा, उसमें आपको बताया जाएगा कि Department-wise कितने वैकेंसी हैं और आपका सेशन वाइज बताया जाएगा कि 2017 से 18, 18 से 19, इस तरह से लेके आपको तेईस जो आपको चल रहा है उस डेट तक आपको इस ईयर तक बताया जाएगा कि आपको उसमें देखने के लिए मिलेगा वीडियो में कि कितने कितने वैकेंसी हैं और संविदा के आधार पर कितने वैकेंसी आपको लिया गया है। और यहाँ पर वर्किंग है और यहाँ पर लेवल वन के वैकेंसी आपको, जिसमें आपको Department-wise आपको देखने के लिए मिलेगा, आपको जोन वाइज देखने के लिए मिलेगा और डिवीजन वाइज भी आपको वहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। तो आपने यदि सब्सक्राइब नहीं किया है इस चैनल को तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पर आगे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स में दो हज़ार सात सौ इक्यावन वैकेंसी यहाँ पर बताया जा रहा है। वहीं पर आपको स्टैटिक्स एंड प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन में दो हज़ार एक सौ छप्पन और स्पेस में दो हज़ार एक सौ छः वैकेंसी यहाँ पर थे। वहीं पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की बात बताते हैं तो यहाँ पर आपको छः सौ सत्तावन वैकेंसी उस डेट तक बताया गया है। वहीं पर वाटर रिसोर्स रिवर डेवलपमेंट में आपको छः हज़ार आठ सौ साठ वैकेंसी यहाँ पर बताया गया। इस तरह से आपको टोटल जो है आपको नौ लाख उनासी हज़ार तीन सौ सत्ताईस वैकेंसी यहाँ पर बोला गया है कि इतना तक यहाँ पर आपका वैकेंट पोजीशन यहाँ पर पोस्ट बता दिया गया जो कि एक मार्च 2021 तक का। यहाँ पर आपको कुछ और क्वेश्चन जो पूछा गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि the vacancy of the S C S T O B C E B C and E W S there in category wise आपको पूछा गया है। और यहाँ पर सेकेंड क्वेश्चन पूछा गया है कि the number of the jobs targeted to be provided to the personal person belonging to S C S T O B C E B C category out of the bouquet of 10 lakh. तो यहाँ पर बोला गया है कि इन सभी कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं तो उनको 10 लाख का जो वहाँ पर है योजना, मतलब आप वो जो बोला गया है कि वन ईयर में क्या जाएगा 10 लाख, उसमें से कितने कितने आपका इन सभी कैटेगरी वाले के लिए सीट है, तो ये पूछा गया, मतलब इंडिविजुअल यहाँ पर पूछा गया। तो इसके जवाब में यहाँ पर एक साथ जवाब दिया गया है जो कि आपको सी और डी का बोला गया है कि categories by detail of vacancy recruitment is maintain by the respective ministries and department and organisation. तो यहाँ पर आपको स्पष्ट रूप से इसमें नहीं बताया गया है और यहाँ पर बोला गया है कि इसका जो वैकेंसी है category-wise वो आपका जो माने कि जो रिस्पेक्टिव जो मिनिस्ट्रीज हैं, डिपार्टमेंट हैं, ऑर्गेनाइजेशन है, तो उनके द्वारा ही वो बताया जाएगा, उनके पास ही वो डाटा है। तो इसके बारे में आपको बोला गया। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे अब ये पूछा गया था क्वेश्चन कि the number of the person who have been provided job out of the ten lakh job as on date and by when National Recruitment Agency will be operational. तो ये पूछा गया है कि ये कब तक ये ऑपरेशन में आ जाएगा आपका नेशनल एनआरए जो है, National Recruitment Agency, the current status क्या है इसका, ये भी पूछा गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर आपका जो ई नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, ई नंबर का यहाँ पर क्वेश्चन जो पूछा गया था कि आप लोग 10 लाख में से कितने को अभी तक नौकरी दे चुके हैं, तो इसके बारे में बोला गया है। तो यहाँ पर ये जवाब जो दिए गए हैं वो रोजगार मेला इज एक्सपेक्टेड टू कंटिन्यू। तो यहाँ पर बोला गया है कि अभी तक जो दिया गया है तो ये अभी कंटिन्यू चल रहा है, मतलब अभी इसका प्रोसेस चल ही रहा है। आप लोग देख चुके हैं कि अभी रोजगार मेला का अभी डेट और भी यहाँ पर दो हो चुके हैं और दो या तीन हो चुके हैं। आप लोग कमेंट करिएगा कि अभी कितने रोज़गार मेला हो चुके हैं, आप लोग पता होगा तो। तो यहाँ पर वैसे मैंने जब भी जब भी आया था तो अपडेट मैंने दिया था चैनल पर, तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बोला गया है कि ये कंटिन्यू है to act at catalyst in the further employment and self employment generation. तो यहाँ पर बोला गया है कि जवाब में कि रोजगार मेला जो है ये कैटलिस्ट की तरह काम कर रहे हैं एम्प्लॉयमेंट एंड सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के फील्ड में, मतलब जनरेशन में, कि जल्दी से जल्दी हो सके उसके लिए रोजगार मेला एक मतलब कि तेज़ी से मतलब उसको मतलब धार देने का काम करें, मतलब जल्दी से जल्दी उसको करने के लिए रोजगार मेला उसमें सहायक बन रहा है, ये कहना है। एंड प्रोवाइड आपका gainful service opportunity to the दस lakh ten lakh youth over a period of one year and so, ये बोला गया। और यहाँ पर रिक्रूटमेंट एजेंसी जो National Recruitment Agency है एनआरए के बारे में जो बताया गया है कि द National Recruitment Agency यानी कि एनआरए हैज़ बीन कंस्टिट्यूटेड, जो कि बन चुका है, इनके बारे में बोला गया है। वहाँ पर स्टेटस मांगा गया था क्वेश्चन में कि इसका अभी क्या प्रोसेस है, कब से ऑपरेशनल होगा और अभी क्या स्टेटस है। तो यहाँ पर जवाब दिया गया है कि एनआरए हैज़ बीन कंस्टिट्यूट, मतलब उसको बना दिया गया है एजेंसी को। The NRA has been conducted a detailed study of the recruitment system of the centre as well state तो ये state in order to adopt the best practices, तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो एनआरए को गठित किया गया है, बनाया गया है एजेंसी को, तो वो अभी स्टडी कर रहा है कि सभी जगह जो सेंट्रल का एज वेल एज जो स्टेट में जो रिक्रूटमेंट होता है तो वो किस तरह से होता है उसके बारे में डिटेल स्टडी किया जा रहा है, किस तरह से होता है और उसको किस तरह से करना चाहिए, मतलब उसके बारे में एक मतलब फॉर्मेट वो अपना ये तैयार करिए कि किस तरह से आगे का प्रोसेस चलेगा ताकि वो स्मूथली सभी का रिक्रूटमेंट हो सके। इससे रिलेटेड अभी ये स्टडी का काम चल रहा है ताकि आगे फास्ट हो सके। तो ये बोला गया है कि अभी स्टडी के रिक्रूटमेंट सिस्टम को स्टडी किया जा रहा है सेंटर और स्टेट के दोनों को। तो ये जब भी होगा तो इसके बारे में आपको एनआरए के बारे में जब भी अपडेट कुछ आता है कि कब से ये लिया जाएगा इसके थ्रू, या फिर कोई भी आपको अपडेट आता है एग्जामिनेशन से रिलेटेड, तो आपको द एग्जाम टाइम्स के ही ऑफिशियल यूट्यूब एवं टेलीग्राम चैनल पर देखने के लिए मिल जाता है। तो यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। लेटेस्ट एग्जामिनेशन से रिलेटेड पल पल के अपडेट पाने के लिए यहाँ पर Railway वाले कैंडिडेट का एक बार देख लीजिए। यहाँ पर एक ये दो लाख तिरानवे हज़ार नौ सौ तैंतालीस कैंडिडेट का यहाँ पर वैकेंट था, जो कि ये आपका एक मार्च 2021 तक यहाँ पर बताया गया है। आपको नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें आपको 2023 तक का, जनवरी 2023 तक का वहाँ पर आपको डाटा देखने के लिए मिलेगा। तो आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए अपडेट के साथ।